दोस्तों आज की इस वीडियो की माध्य में से हम आपको फाष्ट के विलोम सब्द के बारे में आपको अच्छी से जानकारे देंगे आप इस वीडियो को लाइक करें चेनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकम को दबा दें हम आपको सबसे पहले बता देते हैं कि विलोम सब्द किसे कहते हैं ताकि आप फाष्ट के विलोम सब्द को अच्छी तरह से याद कर सकें तो दोस्तों जरा देन से सुनी कि वे सब्द जो एक दूसरी की विप्रीत या उल्टार्थ देती हूँ उन्हें विलोम सब्द कहते ही और वहीं पर आगर हम फाष्ट की विलोम सब्द की बात करते ही तो दोस्तों आपको बता देते ही कि फाष्ट का विलोम सब्द सलो होता है यानि दोस्तों फास्ट का विलोम सब्द सलो होता है और यह आपको स्क्रीन पर देखने को मिल रहा है तो एक बार आप इमरे सा दो रहें और स्क्रीन पर नजर डालें कि फास्ट का विलोम सब्द सलो माना गया है अगर आप इने और भी अच्छी तरह स्याद करना चाहते हैं तो आपको ये पता होना चाहिए कि फस्ट का अर्थ क्या होता है और सलो का अर्थ क्या होता है तो आईए दोस्तों अब हम जानते हैं कि फस्ट का अर्थ क्या होता है दोस्तों फस्ट का हिंदी में अर्थ होता है तेज यानि जो तेज होता है उसे ही अंग्रेजी में फस्ट कहती है और वहीं पर अगर हम सलो के अर्थ की बात करती हैं तो दोस्तों सलो का हिंदी में अर्थ होता है धीमा यानि जो धीमा होता है उसे ही अंग्रेजी में सलो कहा तो दोस्तों अब आपने ये समझा की फास्ट का अर्थ क्या है और सलो कार्थ क्या है तो आप अब ये काफ़ी अची तरह से समझ सकते हैं कि फास्ट का विलोम सब्दि क्या होता हैं। तो दोस्तों ज़रा ध्यान से सुनी और अस्क्रीन पर नज़र डाले कि फास्ट का विलोम सब्द सलो होता है यानि दोस्तों फास्ट का विलोम सब्द सलो होता है और यह आपको अच्छी तरह से याद करना है जिसके लिए आप ही मारे साथ दो रहें कि फास्ट का विलोम सब् को इसके बारे में अच्छी जानकारी प्राफ तो वीडियो को लाइक करें, चेनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दी